क्वेश्चन हमारा क्या है? सबसे कम लिंग अनुपात वाला राज्य है हरियाणा है। सबसे अधिक लिंग अनुपात वाला राज्य कौन सा है? तो केरल है। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश है। सबसे अधिक जन घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो हमारा दिल्ली है। सबसे कम जनघनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? अंडमान निकोबार है। तेलंगाना राज्य कब बना था? तो 2 जून 2014 को तेलंगाना राज्य का गठन हुआ था। गुजरात और महाराष्ट्र नए राज्य कब बने थे? 1 मई 1960 को बने थे। हरियाणा और पंजाब नया राज्य कब बना था? 1 नवंबर उन्नीस को बना था। सिक्किम राज्य का गठन कब हुआ था? 16 मई 1975 को सिक्किम राज्य का गठन हुआ था। गोवा राज्य का गठन कब हुआ था? 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को जो है गोवा राज्य का गठन हुआ था। छत्तीस राज छत्तीसगढ़ राज्य का गठन कब हुआ था? तो 1 नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ राज्य का गठन हुआ था। उत्तराखंड राज्य का निर्माण कब हुआ था? 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड राज्य का निर्माण हुआ था। झारखंड राज्य का निर्माण कब हुआ था? 15 नवंबर 2000 को झारखंड राज्य का निर्माण हुआ था। मेघालय राज्य का निर्माण कब हुआ था? 1970 में मेघालय राज्य का निर्माण हुआ था। हिमाचल प्रदेश राज्य का गठन कब हुआ था? 1971 में हिमाचल प्रदेश राज्य का गठन हुआ था। मिजोरम व अरुणाचल प्रदेश राज्यों का निर्माण कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्तासी को जो है मिजोरम अरुणाचल प्रदेश राज्यों का निर्माण हुआ था। नागालैंड राज्य का गठन कब हुआ था? 1 दिसंबर उन्नीस को जो है नागालैंड राज्य का गठन हुआ था। मणिपुर, त्रिपुरा एवं मेघालय को पूर्ण राज्य का दर्जा कब दिया गया था? 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को जो है इनको पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। कोया जनजाति किस राज्य से संबंधित है? यह जो है आंध्र प्रदेश से संबंधित है। मिजो जनजाति किस राज्य से संबंधित है? तो यह जो है मिजोरम राज्य से संबंधित है। पनियाल व इरूल जनजाति किस राज्य में जो है निवास करती है? यह जो है तमिलनाडु में निवास करती है। आओ जनजाति किस राज्य से संबंधित है? यह असम राज्य से संबंधित है। टोडा जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो टोडा जनजाति जो है नीलगिरी की पहाड़ियों में पाई जाती है। भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो गोंड जो है भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। सोम्पेन नामक जनजाति किस राज्य से संबंधित है? तो सोम्पेन नामक जनजाति जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह से संबंधित है। ब्रल्ली ढोडिया जनजाति किस राज्य से संबंधित है? तो यह जो है दादरा एवं नगर हवेली से संबंधित है। चकमा व हलमात किस राज्य की जनजातियां हैं? यह जो है त्रिपुरा राज्य की जनजातियां हैं। ईश्वर का निवास स्थान किस नगर को कहा जाता है? तो प्रयाग को जो है ईश्वर का निवास स्थान कहा जाता है।
पांच नदियों की भूमि को किसे कहते हैं? तो पांच नदियों की भूमि को क्या कहा जाता है? पंजाब जो है कहते हैं। भारत का सबसे लंबा सड़क पुल कौन सा है? तो नेहरू सेतु बिहार में जो है सोन नदी पर स्थित है। भारत का सबसे बड़ा म्यूजियम कौन सा है? तो इंडियन म्यूजियम जो कि कोलकाता में स्थित है। भारत की सबसे लंबी रेल सुरंग कौन सी है? तो पीर पंजाल रेलवे सुरंग है और इसकी लंबाई जो है ग्यारह हज़ार दो सौ पंद्रह मीटर है। भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कौन सा है? तो कौन सा है? जूलॉजिकल गार्डन्स है जो कि अलीपुर कोलकाता में स्थित है। भारत का सबसे बड़ा कैंटिलीवर पुल कौन सा है? तो हावड़ा ब्रिज है जो कि कोलकाता में स्थित है। भारत की सबसे बड़ी मीनार कौन सी है? तो कुतुब मीनार है जो कि दिल्ली में स्थित है। भारत का सबसे बड़ा गुफा मंदिर कौन सा है और कहाँ है? तो कौन सी गुफा है? एलोरा है जो कि महाराष्ट्र के औरंगाबाद में है। सबसे बड़ा कॉरिडोर गलियारा कौन सा है? तो कौन सा है? रामेश्वरम मंदिर है जो कि तमिलनाडु में है। सबसे लंबी नहर कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर जो है सबसे लंबी है। सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? तो मांजली द्वीप है जो कि ब्रह्मपुत्र नदी पर है। सबसे ऊंचा हवाई पतन कौन सा है? लेह लद्दाख में स्थित है। सबसे बड़ा गिरजाघर कौन सा है? तो सेंट कैथेड्रल गोवा में जो है स्थित है। क्षेत्रफल व अनुसार सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो कच्छ जो कि गुजरात में है। सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध कौन सा है? तो भाखड़ा बांध जो है सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। भारत की सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है? तो कौन सी है? वीर अभय आंजनेय हनुमान की मंदिर है जो कि कहाँ पे है? हैदराबाद में स्थित है। पशुओं का सबसे बड़ा मेला कहाँ लगता है? तो सोनपुर बिहार में लगता है। सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? यमुना जो है सबसे लंबी सहायक नदी है। सबसे बड़ा गुरुद्वारा कहाँ है? तो यह स्वर्ण मंदिर है जो कि अमृतसर में स्थित है। सबसे ऊंचा टीवी टावर कौन सा है? तो पीतमपुरा है। डेल्टा न बनाने वाली भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नर्मदा नदी है। दुनिया में सबसे अधिक ऊंचाई की ओर स्थित युद्ध स्थल कौन सा है? तो सियाचिन ग्लेशियर है। भारत के कुल उत्पादन का लगभग कितने प्रतिशत भाग गोंडवाना काल के कोयले से प्राप्त होता है? तो कितना प्रतिशत? 98 परसेंट। भारत में मिलने वाला गोंडवाना काल का कोयला मुख्यतः किस प्रकार का होता है? तो किस प्रकार का होता है? यह जो बिटुमिनस प्रकार का है। भारत की कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? तो माही नदी जो है कर्क रेखा को दो बार काटती है। दक्षिण भारत की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो कावेरी नदी को कहते हैं। दक्षिण गंगा किसे कहते हैं? तो गोदावरी नदी को जो हम लोग दक्षिण गंगा कहते हैं, दक्षिणी गंगा कहते हैं। जैविक मरुस्थल के नाम से प्रसिद्ध कौन सी नदी है? तो दामोदर नदी जो है जैविक मरुस्थल के नाम से प्रसिद्ध है।
भू आकृति विज्ञान का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है? पेशल को माना जाता है। प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताब उल हिंद के लेखक कौन थे? तो अल बुरूनी थे। वायु में अपेक्षित आर्द्रता मापन हेतु कौन सा उपकरण है? तो कौन सा होता है? हाइग्रोग्राफ होता है। रिएक्टर स्केल का प्रयोग किसके मापन में किया जाता है? तो भूकंप के झटके के मापन में किया जाता है। भूकंप के एक ही समय पर आने वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? उसको हम लोग जो है सिस्मल कहते हैं। समान चुंबकीय झुकाव वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? इसको हम लोग आइसोगोनल कहते हैं। पृथ्वी और सूर्य के मध्य न्यूनतम दूरी कब होती है? तो तीन जनवरी को होती है। सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो शनि है। के सबसे दूर कौन सा ग्रह है? वरुण है। सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? सूर्य को कहा जाता है। पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह को क्या नाम है? तो शुक्र है। सुमेकल लेवी नाइन धूमकेतु किस ग्रह से टकराया था? तो यह जो बृहस्पति से टकराया था। पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ कौन सा है? तो निकेल है। रेडियो संचार में प्रेषण एंटेना द्वारा उत्सर्जित संकेत प्रतिबिंबित कहा जाता है। तो इसको क्या कहा जाता है? क्षोभ मंडल पर जो है कहा जाता है। जूट की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? तो कछारी मिट्टी है। भारत में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? कर्नाटक है। भारत में ऊन का सबसे अधिक उत्पादन कौन सा राज्य करता है? तो सबसे ज़्यादा ऊन का उत्पादन कौन करता है? राजस्थान करता है। भारत की जलवायु है कैसी है? उपोष्ण मानसूनी है। तलचर जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यह किसके लिए प्रसिद्ध है? भारी पानी संयंत्र के लिए प्रसिद्ध है। वनों के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ बावन में की गई थी। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? मुंबई बंदरगाह जो है सबसे बड़ा है। इलायची का सबसे अधिक उत्पादन भारत के किस राज्य में होता है? केरल में होता है। कांच की चूड़ियाँ के उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। तो कौन प्रसिद्ध है? फिरोजाबाद जो है कांच की चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? यह जो है ट्राम्बे में स्थित है। जस्ते का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो राजस्थान में जो है होता है। कलपक्कम परमाणु उपक्रम किस राज्य में स्थित है? तो यह जो है तमिलनाडु में स्थित है।
फरक्काबाद किस राज्य में स्थित है? तो यह पश्चिम बंगाल में स्थित है। भारत में यूरेनियम खनिज के सबसे अधिक भंडार कहाँ पाए जाते हैं? तो झारखंड में पाए जाते हैं। भारत का संघीय क्षेत्र जिसमें तीन राज्य में परिक्षेत्र है तो कौन सा है? पांडुचेरी है। एंडीज पर्वतमाला दक्षिण अमेरिका की सर्वोच्च पर्वत चोटी का नाम क्या है? तो उसका नाम क्या है? एकांगुआ है। ऑस्ट्रेलिया किस नदी के किनारे सबसे घना बसा है? कौन सी नदी के किनारे? मर्रे डार्लिंग नदी के किनारे जो है सबसे घना बसा है। ब्लैक हिल, ब्लू पर्वत और ग्रीन पर्वत नामक पहाड़ियाँ किस देश में स्थित हैं? तो यह जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित हैं। भारत में कोयला सर्वाधिक मात्रा में कहाँ पाया जाता है? तो गोंडवाना क्षेत्र में पाया जाता है। ग्रीनलैंड की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट पियरी ने जो है ग्रीनलैंड की खोज की थी। बैकाल झील किस राज्य में है? तो बैकाल झील जो है रूस में स्थित है। भैंसा सिंगी नामक जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? तो यह भारत के नागालैंड में पाई जाती है। ब्राजील स्थित अमेजन बेसिन के वन को क्या कहते हैं? इसको जो है सेलवास कहा जाता है। भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहा जाता है? तो जिब्राल्टर जलसंधि को भूमध्य सागर की कुंजी कहते हैं। इस भूगोल वेत्ता को मानव भूगोल का जन्मदाता कहा जाता है तो किसको कहा जाता है? फ्रेडरिक रेटजेल को जो है कहा जाता है। जापान के सबसे बड़े द्वीप का नाम क्या है? तो होन्शू द्वीप जो है जापान के सबसे बड़े द्वीप का नाम है। ग्रीनलैंड तथा अमेरिका के मध्य बहने वाली ठंडी जलधारा को क्या कहते हैं? तो इसको कोल्ड वाल कहा कहते कहा जाता है। कोडरमा किस खनिज के लिए जो है प्रसिद्ध है? तो कोडरमा जो है अभ्रक के लिए प्रसिद्ध है। लोहा किस प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है? तो लोहा जो है आग्नेय चट्टानों में पाया जाता है। न्यूमूर द्वीप कहाँ स्थित है? तो यह जो है बंगाल की खाड़ी में स्थित है।